हेलो फैमिली, सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। स्वागत है हमारे चैनल पे। होप आप लोग अच्छे होंगे और हम लोग भी अच्छे हैं। तो एज यूजुअल आज वीडियो की शुरुआत kitchen से हुई है, बट kitchen में आज रेसिपी नहीं बन रही है, बल्कि आज मैं kitchen में kitchen से रिलेटेड आपको कुछ tips दिखाऊँगी जो मैं अक्सर यूज करती हूँ। हर कुशल गृहिणी चाहती है कि अपने काम को परफेक्ट करे, बट कम समय में करे। तो कम समय में करने के लिए ऑब्वियस सी बात है कुछ tips हम लोग को अक्सर यूज करने पड़ते हैं, तभी तो समय की बचत हो पाएगी। तो मैं भी ऐसे ही कुछ tips यूज करती हूँ जिससे मैं अपने घर को मैनेज कर पाती हूँ और समय को भी बचा पाती हूँ। तो मैं ऐसे कौन-कौन से tips यूज करती हूँ, मे बी उस सारे tips ना सही पर कुछ tips शायद आपके काम के हो जाएं। तो बस वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और देखिए कि मैं kitchen में समय बचाने के लिए और काम को परफेक्ट करने के लिए कौन-कौन सा kitchen tips यूज करती हूँ। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और चलिए स्टार्ट करते हैं।
मटर के लिए tip ये है कि जब हम लोग कोई रेसिपी बनाते हैं मटर की, तो बाद में ये रेसिपी बनने के बाद ये सिकुड़ जाती है। तो इसको खिले खिले इस तरह से फूले हुए और हरे रखने के लिए इसे मैं क्या करूँगी कि बनाने से पहले इसमें मैं डाल दूँगी गर्म पानी और उसके बाद इसे 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। लेकिन सिर्फ गर्म पानी नहीं डालना है, इसमें मिठास रखने के लिए आधी चम्मच चीनी डाल देना है और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करके इसे 10-15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। इसके बाद इससे कोई भी रेसिपी बनाइएगा तो मटर सिकुड़ेंगे भी नहीं और इसकी जो मिठास है वो बरकरार रहेगी और कोई भी रेसिपी इससे बनाइएगा तो बहुत ही अच्छी और टेस्टी रेसिपी बनके तैयार होगी। नेक्स्ट tip मेरी गोभी के लिए है। तो गोभी के लिए tip ये है कि जब भी हम लोग गोभी को कट करते हैं ना, तो कभी-कभी इसमें से कीड़े निकल आते हैं जो देखने में बड़े डरावने होते हैं। आप लोगों के साथ भी ऐसा होता होगा, इस डर के कारण गोभी नहीं काटते होंगे। तो मैं तो जल्दी काटने की कोशिश नहीं करती हूँ, मैं उसके जगह ये करती हूँ कि इस तरह से मैं गोभी को लेती हूँ और फुल गोभी को मैं गैस पे सिम रखती हूँ और उस पर मैं इसे हल्का गर्म कर लेती हूँ। उससे कीड़े अगर रहते हैं तो वो खुद ब खुद बाहर आ जाते हैं। नेक्स्ट tip मेरी लहसुन के लिए है। लहसुन तो हर घर में यूज होता है, लेकिन इसे छीलने का झंझट बहुत ज़्यादा होता है। तो इसके लिए मैं बहुत ही इजी tip बता रही हूँ जो आपके काम को बहुत ज़्यादा आसान कर देगा। तो करना कुछ नहीं है, लहसुन के इस तरह से पोट को अलग-अलग कर लीजिए और इसे एक कटोरी में लेकर बहुत ही गर्म पानी, मतलब अच्छा गर्म पानी इसमें डाल करके लगभग 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। और ये देखिए मैं 10 से 15 मिनट जब हो गए तो आपको मैं दिखा रही हूँ, इसके जो छिलके हैं खुद ब खुद फूल करके अलग होने लग जाते हैं और जो पतली छिलके अंदर वाली लेयर रह जाती है वो बहुत ही ईजिली इस तरह से हल्के हाथों से जब निकालिएगा तो ये इजी निकल जाता है इस तरीके से। तो बहुत सारा लहसुन छिलना इतना इजी हो जाएगा आपके लिए कि आपको पता ही नहीं चलेगा कि इतनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है लहसुन छिलने में भी। तो ये देखिए मैं कुछ लहसुन इस तरह आपके सामने ही दिखा रही हूँ, छिलके कैसे एकदम अलग आए हुए हैं और लहसुन देखिए कैसे अलग मैं आपको दिखा रही हूँ। थोड़े बहुत जो छिलके इसमें अंदर वाले पतली वाली लेयर रहती है उसको ईजी मैं छील करके इस तरह से हटा लेती हूँ। तो इस तरह से आप भी लहसुन छील करके रख सकते हैं।
नेक्स्ट tip मेरी कढ़ी के लिए है। बहुत से लोगों के साथ ये होता है कि कढ़ी का हम लोग घोल जैसे ही कढ़ाई में डालते हैं तो वो फट जाती है। उसके लिए सबसे अच्छा ये यहाँ पे tip है कि जब हम लोग प्याज भूनते हैं उसके बाद कढ़ी का हम लोग घोल डालते हैं, लेकिन कढ़ी का घोल नहीं डालना है। वहाँ पे आपको थोड़ा सा लगभग आधा कप पानी डाल देना है ताकि इसका जो टेम्परेचर है वो थोड़ा लो हो जाए। और उसके बाद इस तरह से आप कढ़ी का घोल डालिएगा तो कढ़ी कभी नहीं फटेगी, ये मेरी गारंटी है। तो जब भी कढ़ी बनाएं तो कढ़ी के घोल को डालने से पहले कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डाल लें ताकि इसका टेम्परेचर मेंटेन हो जाए। और जब तक कि इसमें बॉयल ना आए तब तक इसको चलाते रहें और जैसे ही बॉयल आ जाए तो इसे मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ दीजिए। तो ये देखिए कढ़ी कितना अच्छा और कितना टेस्टी बन करके तैयार हो गया है। तो अगले tip की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे मैं मिर्च दिखा रही हूँ। तो ये देखिए मिर्च के डंडल को मैं तोड़ ली हूँ। जब भी आपको मिर्च को स्टोर करना हो तो आप इस तरह से मिर्च के डंडल को तोड़कर हटा के स्टोर कीजिए तो इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। अगला tip लाल मिर्च के पाउडर बनाते वक्त के लिए है। जब भी मैं लाल मिर्च का पाउडर बनाती थी तो मिक्सी जार में मिर्च को पीसते वक्त इसमें से पाउडर उड़ते थे और कभी-कभी चेहरे पे जलन की समस्या आ जाती थी। उससे बचने के लिए मैं यहाँ पे क्या करती हूँ कि जब मैं लाल मिर्च डाल दी मिक्सर जार में, साथ ही मैं यहाँ पे चार पांच बूंद सरसों का तेल डाल दी। इससे होता क्या है कि जो पाउडर उड़ना चाहिए वो उड़ता नहीं है और कोई भी जलन वगैरह की समस्या नहीं होती है। साथ ही साथ सरसों तेल डाल देने से इसका जो कलर है ना मिर्च का पाउडर का, वो बहुत अच्छा निकल के आता है और इसकी सेल्फ लाइफ भी थोड़ी बढ़ जाती है। नेक्स्ट tip है यहाँ पे कि लहसुन, मिर्च और अदरक का पेस्ट अगर मैं बना करके रख लूँ तो कोई भी रेसिपी बनाने में टाइम की बचत होगी और उस समय झटपट वो रेसिपी बन जाएगी। तो ये पेस्ट तो बन जाती है, लेकिन इसे ज़्यादा समय तक कैसे स्टोर करके रखा जाए? तो ज़्यादा समय तक स्टोर करने के लिए इसमें पानी बिल्कुल न डालें पिसते वक्त और इसे एक दरदरा ही पेस्ट बनाएं। उसके बाद जब इसे बाउल में निकाल ले तो जब बाउल में इस पेस्ट को आप रखते हैं तो ऊपर से इसमें सरसों तेल डाल दीजिए और उसके बाद किसी अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में आप इसे स्टोर कर सकते हैं। नेक्स्ट tip गाजर के हलवे से रिलेटेड है। अक्सर हम लोग गाजर को घीसना पड़ता है जिससे हम लोग आलस कर जाते हैं हलवा बनाने में, बट अब उसकी कोई झंझट नहीं होगी। आपको करना क्या है, गाजर को थोड़ा छील लीजिए, उसे वॉश कर लीजिए और इस तरह से इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। चलिए अब क्या करना है आपको कि कुकर लीजिए, कुकर में आप कटे हुए गाजर को डाल दीजिए और एक चम्मच चीनी डाल दीजिए और इसे एक से दो सीटी आने तक पका लीजिए। जब ये पक जाए उसके बाद इसे ठंडा कर लीजिए और इसे मैसर की मदद से इस तरह से जब हल्का ठंडा हो जाए, थोड़ा गर्म रहे थोड़ा ठंडा हो जाए तो मैसर से इस तरह से मैश कर लीजिए। उसके बाद सेम प्रोसेस जैसे कद्दूकस वाला करते हैं आप उस तरह से करिए। घी डालिए, इसे भुनिए, इसमें आप ड्राई फ्रूट और खोआ वगैरह डाल करके टेस्टी सा हलवा बना करके तैयार कर लीजिए। तो हो जाएगा ना अब ईजी हलवा बनाना। इस तरह से देखिए कितना टेस्टी ये हलवा बन करके तैयार होता है। जैसे आप घिस करके बनाते हैं सेम उसी तरह से ये बन करके हलवा तैयार हो जाएगा।
नेक्स्ट tip मेथी के लिए है। हम लोग के घर में बच्चे अक्सर मेथी खाना नहीं पसंद करते हैं, लेकिन जो आज मैं tip बताऊँगी अगर उसको आप आजमाइएगा तो बच्चे बहुत ही चाव से खाएँगे और उन्हें बहुत पसंद आएगा। तो करना क्या है, मेथी को इस तरह से एक बर्तन में ले लीजिए और उसमें डाल दीजिए एकदम गर्म पानी, उबलता हुआ गर्म पानी, और इस तरह से गर्म पानी डाल करके उसमें डाल दीजिए आधा चम्मच नमक। तो ये देखिए मैं गर्म पानी इसमें डाल दे रही हूँ और इसमें मैं साथ ही डाल दूंगी आधा चम्मच नमक। उसे अच्छे से आपको मिला देना है नमक डाल करके, ताकि पानी में अच्छे से नमक घुल जाए और उसमें मेथी को सोक करके लगभग 15-20 मिनट के लिए छोड़ देना है। 15-20 मिनट बाद आप इसे निकाल करके और किसी ठंडे पानी में डाल दीजिए और 2-3 पानी से अच्छे से इसे वॉश कर लीजिए। उसके बाद जब आप मेथी से कोई भी डिश बनाइएगा तो इसमें कोई भी कड़वापन नहीं रहेगा। आपके बच्चे हर डिश को बहुत ही चाव से खाना इसे पसंद करेंगे। नेक्स्ट tip कोई भी मिठाई बनाने से रिलेटेड है कि जब हम खोए की कोई मिठाई बनाते हैं तो उसमें चीनी डालकर बनाते हैं, बट आप चीनी की जगह गुड़ को कैसे यूज करें, क्योंकि गुड़ डालने से क्या होता है ना, कभी-कभी खोया फट जाता है। तो आपको करना क्या है कि खोए को पहले बना लीजिए और गैस को कर दीजिए बंद। गैस को बंद करके उसे 2-3 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। 2-3 मिनट बाद गुड़ को डालिए और गैस को भी बंद ही रहने दीजिए और इस तरह से आप चलाते रहिए। धीरे-धीरे गुड़ पूरी तरह से मेल्ट हो जाएगा। जब ये पूरी तरह मेल्ट हो जाए तो अब यहाँ पे आप गैस को जला लीजिए मीडियम पे और जिस चीज़ की मिठाई बनाना चाहते हैं, जैसे तिल की बनाना चाह रहे हैं तो आप भुने हुए तिल इसमें डालिए और उसे आराम से बर्फ़ी के रूप में जमा लीजिए। तो बहुत ही अच्छा ये ट्रिक है, आप चीनी के जगह गुड़ का यूज इस तरह से कर सकते हैं जो बहुत ही हेल्दी होता है हमारे लिए। नेक्स्ट tip इलायची पाउडर बनाने के लिए है। तो हम लोग जब थोड़ा सा इलायची डालते हैं मिक्सी जार में तो उसकी पाउडर अच्छे से नहीं बन पाती है। उसके लिए आपको यहाँ पे करना क्या है कि यहाँ पे एक से दो चम्मच डालनी है चीनी। तो ये देखिए मैं यहाँ पे चीनी डाल दे रही हूँ, आप अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार डालिए। मैं दो चम्मच डाल रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छे से मिक्सी जार चल जाएगी और इसका पाउडर बन करके तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए मैं आपको दिखा दे रही हूँ कितना अच्छा ये पिस गया है। थोड़ा सा जब इलायची पीसिए तो वो पिसता नहीं है, लेकिन इसमें अगर थोड़ी चीनी डाल दीजिए और उसके बाद पीस लीजिए तो बहुत अच्छा इसका पाउडर बन करके तैयार हो जाता है। इसे किसी डब्बे में आप आराम से रख करके स्टोर करिए और जब भी आपको नीड पड़े तो इसे आप इस तरह से यूज कर लीजिए। तो ये देखिए मेरी चाशनी बन रही थी तो मैं गुलाब जामुन की चाशनी में इस इलायची पाउडर का यूज की। तो बहुत अच्छा ये tip है, इसे ज़रूर आजमा के देखिए। नेक्स्ट tip गुलाब जामुन से रिलेटेड है। बहुत लोगों का ये कहना होता है कि इसमें चाशनी अंदर तक नहीं जा पाती है, मतलब बहुत अच्छे रसीले गुलाब जामुन नहीं बन पाते हैं। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे मैं दिखा दी कि मैं गुलाब जामुन बना रही हूँ। तो मैंने एक पेड़ा लिया, जो गुलाब जामुन बनाने के लिए डो बनाते हैं उसका छोटा सा पेड़ा लीजिए और उसमें स्टफ कर दीजिए किशमिश को। किशमिश की जगह इलायची या फिर ड्राई फ्रूट काट करके भी स्टफ कर सकते हैं। जब स्टफ करके इसे फ्राई कीजिएगा उसके बाद चाशनी में डालिएगा तो बहुत अच्छा गुलाब जामुन बहुत ही अंदर तक इसके रस चले जाते हैं और टेस्टी गुलाब जामुन बनके तैयार।
तो इस तरह से मैं कुछ tips अपने घर में यूज करती हूँ।
जो मैंने आपके साथ शेयर किया। अगर इसमें से कोई भी tips आपके लिए यूज़फुल लगता है तो मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपको कौन सी tip अच्छी लगी। और आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही कुछ यूजफुल tips और भी मैं लेकर के आऊँगी। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन खुश रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। Bye bye.